नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। आगरा में अस्पताल में स्थित मेडिकल स्टोर की बड़ी लापरवाही देखने के लिए मिली है। मरीज के परिजनों को इस्तेमाल किए हुए इंजेक्शन दिए गए। मरीज के परिजनों को जानकारी होने पर हंगामा हुआ। मरीज की जान से खिलवाड़ किया गया। अगर मरीज को इंजेक्शन लगता तो बड़ा घातक हो सकता था। कलमनगर रश्मि मेडिकेयर अस्पताल का ये पूरा मामला। अस्पताल में ही मेडिकल स्टोर है। परिजनों ने मेडिकल के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। गुरसराय नगर के भीड़भाड़ वाले एरएच रोड स्थित वाहिनी फिलिंग स्टेशन के समीप आशीष यादव और करगुगा खुर्द थाना एरएच सिंह वाहिनी फिलिंग स्टेशन के पास अपनी कार मारुति वैन सही करवा रहा था कि तभी पहले से घात लगाए आधा दर्जन के आसपास लोग चारपहिया गाड़ी के साथ लाठी डंडा लेकर आए और आशीष यादव के साथ लाठी डंडे और लात घूसों से जमकर पिटाई कर दी, जिससे आशीष को गंभीर चोटें आई हैं। मौके पर पहुंची पुलिस द्वारा घायल को प्राथमिक उपचार के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टर्स द्वारा घायल का प्राथमिक इलाज किया गया और हालत नाजुक होने पर उसे मेडिकल कॉलेज झांसी रेफर कर दिया। वहीं मामले को लेकर गुरसराय थाना पुलिस जांच में जुटी हुई है। करणी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष की हत्या का मामला सामने आया है। करणी सेना के कार्यकर्ताओं ने कैंडल मार्च निकालकर प्रदर्शन किया। कार्यकर्ताओं ने सुखदेव सिंह गोगामेड़ी को श्रद्धांजलि दी। करणी सेना के कार्यकर्ताओं ने सुखदेव सिंह हत्यारों का एनकाउंटर किए जाने की मांग की है। सहावर कस्बे मुख्य मार्गों पर कैंडल मार्च निकाला गया। रायबरेली जिले में बंदरों का आतंक लगातार बरकरार है। मासूम बच्चे पर बंदरों के झुंड ने हमला कर दिया। घबराकर मासूम छत से कूद गई। मासूम बच्चे को परिजनों ने इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया। मामला लालगंज थाना क्षेत्र के अंतर्गत मघन लगमऊ गांव का बताया जा रहा है।
हमारे करणी सेना के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे सुखदेव जी गोगामेड़ी, जो समस्त क्षत्रिय समाज का पूरे भारत में नेतृत्व करते थे, उनकी जो हत्या की गई है उसके विरोध में हम लोग कैंडल मार्च निकाल रहे हैं।
क्यों निकाल रहे हैं इसको, क्या कहेंगे? क्या क्या ऐसी घटना हुई थी जिसको लेकर?
देखिए, इतिहास गवाह रहा है कि क्षत्रियों को जब भी मारा गया है तो धोखे से मारा गया है। कभी भी किसी भी क्षत्रिय को किसी भी व्यक्ति ने सामने से बात नहीं कर सका। ऐसा आज तक कोई इस पृथ्वी पर वीर पैदा नहीं हुआ जो क्षत्रियों से आमने सामने की टक्कर ले ले।
प्रदेश में जालसाज धोखाधड़ी करने वालों का आतंक बढ़ता जा रहा है। ताजा मामला कानपुर के थाना किदवई नगर थाना क्षेत्र के स्थित तिवारी मार्केट का है, जहां फर्जी मनी माइक्रो फाइनेंस नाम की कंपनी बनाकर सैकड़ों से ज्यादा महिला फर्जी कंपनी का शिकार बन चुकी है। गरीबी कमाई का लाखों रुपए लेकर रफूचक्कर हुए फर्जी कंपनी। वहीं जब पीड़ित महिलाओं को कंपनी पर कुछ गड़बड़ लगी तो ऑफिस पहुंची तो जानकारी हुई कि ऑफिस में ताला लगा मिला। जानकारी के मुताबिक किदवई नगर इलाके में बनी तिवारी मार्केट में 3 लोगों ने रेंट एग्रीमेंट पर ऑफिस बनाया था, जिनका नाम नंदिनी, विकास और किशोर। दुकान किराए पर लेकर मनी माइक्रो फाइनेंस नाम की कंपनी खोलकर इलाके में प्रचार के माध्यम से लोन का लालच देकर भोली भाली महिलाओं को अपने विश्वास में लिया और फर्जी फाइनेंस कंपनी खोली, जिसके बाद महिलाओं को शिकार किया गया। फिलहाल इस पूरे मामले में छानबीन की बात कही जा रही है।
सोनभद्र के रास्ते बिहार से नाजायज गांजे की तस्करी करते हुए 5 व्यक्तियों को पुलिस ने पकड़ा है। 50 किलो नाजायज गांजे की खेप को प्रदेश की राजधानी पहुंचाने का प्लान था। इसी बीच रॉबर्ट्सगंज कोतवाली पुलिस और सोनभद्र एसओजी और सर्विलांस टीम ने पांचों तस्करों सहित नाजायज गांजा और तस्करी में इस्तेमाल चार पहिया वाहनों को सोनभद्र पुलिस से धर दबोचा। पुलिस और अवैध नशे के कारोबारियों के ऊपर ताबड़तोड़ कार्रवाई से नशे के कारोबारियों का जाल टूटता नजर आया। जिले के पुलिस कप्तान का कहना है कि किसी भी तरह के नशे के अवैध कारोबारियों को बख्शा नहीं जाएगा।
ये कल रात 9:30 के आसपास सेहुआ मोड़ नई बाजार चौकी क्षेत्र में एक स्विफ्ट गाड़ी से 5 व्यक्ति 50 किलो गांजा लेकर जा रहे थे। ये हमारी एसओजी टीम और प्रभारी निरीक्षक की टीम द्वारा उन्हें गिरफ्तार किया गया। पूछताछ जांच करने पर उनके पास से 50 किलो गांजा 2 प्लास्टिक की बोरियों में बरामद हुआ, 5 मोबाइल 11,500 रुपये बरामद हुए हैं। ये सभी लोग अलग अलग जगह के रहने वाले हैं। एक बिहार से है, लखनऊ, सीतापुर, वाराणसी, चंदौली के रहने वाले हैं, गिरोह के रूप में कार्य करते हैं। इसमें एक अभियुक्त ऐसा है जिसमें 302 हत्या, लूट का भी और काफ़ी 12 मुकदमे हैं।
गोरखपुर में मिली जानकारी के अनुसार गुलरिया थाना क्षेत्र के कमहरा बुजुर्ग निवासी राजेश कुमार गुप्ता पुत्र शिवशंकर गुप्ता 41 वर्ष की जंगल टोपरी नंबर 1 के चंबल घाटी चौराहे पर एक कंट्रू में सूर्यांश ज्वेलर्स नाम की दुकान चलाते हैं। रोजाना की तरह दुकान बंद करके अपने एरएच बाइक से घर जा रहे थे। अभी वो बामत मार्का एक भट्टे के पास पहुंचे थे कि पीछे से आ रही एक बाइक पर सवार दो बदमाशों ने पीछे असला सटाकर रुकने को बोला। इतना सुनते ही राजेश हड़बड़ा गए, बाइक लेकर गिर पड़े। बदमाश व्यवसाय का बाइक लूट कर फरार हो गए, जिनकी डिग्गी में करीब 2 लाख रुपए का जेवरात भरा था और 2 तिजोरी की चाबियां और 2,500 से 3 हजार रुपए नकद भी था।
देखिए, जनपद गोरखपुर के थाना गुलरिया में आज शाम में 6:30 के आसपास राजेश गुप्ता जी, जो डुमरी नंबर 1 में सुनार की दुकान करते हैं, वो दुकान बढ़ा करके अपने घर की तरफ जा रहे थे। उनका कहना है कि पीछे से दो व्यक्ति आए हैं जिन्होंने इनका रास्ता रोका है। इनकी डिग्गी में कुछ आभूषण थे और कुछ कैश था।
मैं यहाँ से 6:30 बजे लगभग अपने घर जा रहा था, तो रास्ते में दो लुटेरे आए।
कहाँ पे?
बामत भट्टा के आगे पुल के पास, बामत भट्टा के आगे पुल के पास दो लोग आए, हमको रुक साले रुक, दोनों के हाथ बंदूक दिखाते हुए हमको गोली मारने जाते, मैं भगा, मेरे गाड़ी लूट ले गए।
फिर?
नगर निगम की जमीनों पर कब्जा करने का सिलसिला खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। आए दिन कहीं न कहीं नगर निगम की जमीन पर कब्जा होने जैसी खबरें निकलकर सामने आती रहती हैं। इसके बावजूद भी नगर निगम प्रशासन नींद में सोया हुआ है और जब कोई नागरिक अपना नागरिक धर्म निभाते हुए मामले की शिकायत आला अधिकारी तक पहुंचाता है तो अधिकारी औपचारिकता कर मामले को छोड़ देते हैं। ऐसे में कब्जाधारियों के हौसले बुलंद हैं। आज भी ऐसा एक मामला चर्चा में बना हुआ है जिसमें उन्नाव गेट बाहर स्थित लालता पैलेस के सामने एक नगर निगम के अरबों रुपए की संपत्ति है, जिस पर कुछ दबंग लोगों के द्वारा कब्जा किया जा रहा था। जब इसकी भनक नगर निगम को लगी तो वो मौके पर पहुंचा, लेकिन नगर निगम टीम के वापस लौटते दबंगों ने पुनः निर्माण कार्य शुरू कर दिया।
महोबा में बाइक बनी आग का गोला, दुर्घटनाग्रस्त होते ही बाइक में आग लग गई, धू धू कर बाइक जल गई। बाल बाल बचे बाइक सवार, शराब के नशे में बाइक सवार युवक थे। पनवाड़ी थाना कस्बे के राठ रोड की पूरी घटना है। डॉक्टर दंपति शादी की सालगिरह मनाने में मस्त है। प्रसूता ने तड़प तड़प कर दम तोड़ दिया। डिलीवरी के बाद महिला की मौत हो गई। रात भर महिला का शव लेकर परिजन भटकते रहे। बीएमएस महिला चिकित्सा पूनम पाठक है, जिला एटा में तैनाती, पति मैनपुरी से है। सरकारी डॉक्टर आवास पर संचालित होता है अस्पताल, अवैध रूप से संचालित हो रहा है। स्वास्थ्य विभाग के शह पर अवैध अस्पताल संचालित हो रहा है। परिजनों ने जमकर हंगामा काटा। मौके पर पहुंचे पुलिस, अस्पताल संचालक सहित स्टाफ अस्पताल में ताला लगाकर फरार हो गया। डॉक्टर दंपति दबंग है। मैनपुरी जिले के कलेक्ट्रेट की घटना। झांसी में कांग्रेस नेता सोनिया गांधी के 77वें जन्मदिन पर पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रदीप जैन ने महुआ मोइत्रा की संसद सदस्यता जाने पर केंद्र सरकार पर जमकर आरोप लगाए। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने कहा कि ये दो उद्योगपति की सरकार है, इन सरकार में मजदूरों को मजदूरी मिलना बंद हो चुकी है, कहीं भी किसी प्रकार का रोजगार नहीं है। पूर्व में कांग्रेस सरकारों द्वारा बनाए गए गरीब मजदूरों के लिए जो नियम थे उनको ये सरकार खत्म कर रही है। आज लाइट चौराहे पर सोनिया गांधी का जन्मदिन मनाने के लिए भारी संख्या में कांग्रेसी इकट्ठा हुए और यहाँ पर मिठाइयाँ बांटी गई और जन्मदिन की शुभकामनाएं दी गई।
हमारे शफीक अहमद मुन्ना, बलवान सिंह, इन सबके, हमारे सैन साहब वीरेंद्र कुशवाहा, इन सबके संयोजन में आज हम लोगों ने चूंकि एक ऐसी नेता जो पद से ऊपर है, जिनका पूरा जीवन हिंदुस्तान के आम आदमी के लिए समर्पित रहा, श्रीमती सोनिया गांधी, उनके जन्मदिन को जन सहभागिता से मनाया। आज सारे लोग जो देखते हैं कि सूचना का अधिकार जो लोकसभा के सांसद और विधायकों को होता था, उसे कानून बनवाने का काम श्रीमती सोनिया गांधी ने किया।
आगरा में कांग्रेस के खिलाफ एक दिवसीय धरना दिया गया। भारतीय जनता पार्टी के विधायक सहित सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने धरना दिया। कांग्रेस के भ्रष्ट नेता और भ्रष्टाचार के खिलाफ प्रदर्शन किया गया। झारखंड के राज्यसभा सांसद धीरज साहू के खिलाफ धरना प्रदर्शन हुआ। शहीद स्मारक में बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने कांग्रेस के कई घोटाले और भ्रष्टाचार को गिनाया। झारखंड में राज्यसभा के 10 ठिकानों पर छापेमारी हुई। छापेमारी के दौरान लगभग 300 करोड़ रुपए आयकर विभाग ने जब्त किए। धरने के दौरान छावनी विधायक जीएस धर्मेश, जिला अध्यक्ष भाजपा गिरिराज सिंह तमाम लोग मौजूद रहे। फतेहपुर के जिले में दबंग द्वारा पीड़ित की जमीन पर जबरन मकान बनाने का विरोध करने पर मां बेटी से पहले गाली गलौज की गई, बाद में मारपीट कर मां को गंभीर चोट पहुंचाई गई है। पुलिस से शिकायत करते हुए दबंग द्वारा किसी से शिकायत करने पर जान से मारने का भी आरोप लगाया। धरियावा थाना क्षेत्र के बलेंदा गांव निवासी निर्मला पुत्री स्वर्गीय रघुराम ने पुलिस को शिकायती पत्र देते हुए आरोप लगाया है। फिलहाल पुलिस ने आश्वासन दिया है। सोनिया गांधी का जन्मदिन पर लाइट चौराहे पर पहले कचरे को पूर्व केंद्रीय मंत्री ने झाड़ू लगाकर साफ किया। झांसी के लाइट चौराहे पर सोनिया गांधी के बर्थडे पर बांटे गए मिष्ठान से फैले कचरे को पूर्व केंद्रीय मंत्री ने झाड़ू लगाकर चौराहे की सफाई की। महाराजगंज विकासखंड सिसवा में कराए गए विकास कार्यों में अनियमितता की शिकायत पर शासन स्तर से कराई गई जांच में क्लीन चिट मिलने पर क्षेत्र पंचायत प्रमुख प्रतिनिधि ने प्रेस वार्ता कर शिकायतकर्ताओं से राजनीतिक द्वेष से शिकायत करने के बजाय विकास कार्यों में सहयोग करने की बात कही।
मेरा ब्लॉक वासियों से यही अनुरोध है कि शिकायतकर्ता अगर अत्यधिक शिकायत करते हैं, जैसा कि अभी कुछ समय से कुछ लोग कुछ ज़्यादा ही शिकायत कर रहे हैं, तो जनता का भी ये कर्तव्य बनता है कि वो अगर सरकारी कामों में बाधा डालने का प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि शिकायतों से कामों की गति प्रभावित होती है। और ये जो अभी हाल ही में कुछ रिपोर्टें आई हैं उसमें सारे काम सही पाए गए हैं, यानी इससे पता चलता है कि शिकायतकर्ताओं का उद्देश्य सही नहीं था। तो जनता से मेरा यह अनुरोध है कि ऐसे शिकायतकर्ताओं को वहीं पे मौके पे ही जवाब दिया जाए कि आप लोग ये सब काम बंद करें।
झारखंड से कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू के ठिकानों पर आयकर विभाग की छापेमारी के बाद पूरे प्रदेश में भाजपा का प्रदर्शन चल रहा है। ऐसे में हरदोई के कलेक्ट्रेट परिसर में भाजपा नेताओं का धरना शुरू हो गया है। कांग्रेस नेताओं ने यहां मोहब्बत की दुकान में भ्रष्टाचार का माल का नारा भी दिया। दरअसल झारखंड से कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू के ठिकानों पर आयकर विभाग की छापेमारी हुई थी, जिसमें 200 करोड़ से ज्यादा बरामद हो चुके हैं। खबर चमोली जिले के हिमालय छोर के अंतिम गांव और पर्यटक स्थल वाणा से है, जहां 6 साल बाद फिर से बस सेवा शुरू होने पर क्षेत्रवासियों में भारी खुशी की लहर है। बता दें कि 15 जून 2018 को आई आपदा से दीवान वाण सड़क मार्ग बुराकोट गोदरे में सड़क पूरी तरह से बह गई थी, जिसके 6 महीने बाद दिसंबर 2018 को बुराकोट गदरे से छोटे वाहनों की आवाजाही तो शुरू हो गई, लेकिन खस्ताहाल सड़क की वजह से बस सेवा बंद हो गई थी, जिस वजह से यहाँ के क्षेत्रवासियों को हरिद्वार, देहरादून, अल्मोड़ा, हल्द्वानी महानगरों तक सफर करने में भारी दिक्कतों से दो चार होना पड़ रहा था। ग्रामीणों द्वारा लगातार बस सेवा के पुनः संचालन की मांग की गई, लेकिन बस सेवा चालू नहीं हो पाई। आखिरकार 6 साल बाद स्थानीय थराली विधायक भूपाल राम टमटा के प्रयासों के बाद एक बार फिर से रूपकुंड परिवहन विकास समिति की वाण गांव से बस का संचालन शुरू हो गया है। श्रीनगर क्षेत्र में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। दरअसल नेशनल हाईवे 58 पर सिद्धार्थ होटल के समीप बाइक सवार की बाइक आगे चल रहे ट्रक से टकरा गई, जिसमें बाइक के परखच्चे उड़ गए। पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। सीसीटीवी कैमरे में देखा जा सकता है कि अगर बाइक सवार बाइक से झटका खाकर बाइक से दूर ना गिरा होता तो उसकी जान भी जा सकती थी। 9 दिसंबर को परमार्थ निकेतन के गंगा घाट पर आरती करने आ रहे देश के गृहमंत्री अमित शाह के कार्यक्रम को लेकर पुलिस ने सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनजर रूट प्लान तैयार कर लिया, जिसके तहत स्थानीय लोगों को कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ा। पुलिस ने 9 दिसंबर को दोपहर 1 बजे से शाम 7 बजे तक जानकी पुल पर पैदल और वाहनों की आवाजाही को प्रतिबंध कर दिया था। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।